MADHYA PRADESH में सत्ताईस विधानसभा सीटों पर उपचुनाव होने जा रहे हैं। इनको लेकर इस समय बहुजन समाज पार्टी सबसे आगे नजर आ रही है। सबसे पहले BSP ने आठ उम्मीदवारों को लिस्ट जारी की है और अब लगातार कैडर कैंप और जनसंपर्क से पार्टी अपनी जनाधार बढ़ाने में लग गई है। बसपा की इस चाल से बीजेपी और कांग्रेस दोनों की मुश्किलें बढ़ सकती हैं। आपको बता दें कि बहुजन समाज पार्टी ने विधानसभा क्षेत्र लखनादौन के सेक्टर आधे गांव पपीलोन में बहुजन महापुरुषों की विचारधारा पर आधारित कैडर कैंप का आयोजन किया गया, जो सफलतापूर्वक संपन्न हुआ। इस आयोजन में उपस्थित रहे उमाकांत बंदेवार, डोमन लाल व लाल सिंह नदौरे, बाबूलाल सिंगोरे, साथ में राम सिंह रजक महासचिव लखनादौन भी मौजूद रहे। इस दौरान बारिश भी काफी ज्यादा रही, लेकिन सभी कार्यकर्ताओं की उपस्थिति थी। कैडर पचास सेक्टर कमेटी का भी गठन किया गया। MADHYA PRADESH के साथ साथ बहुजन समाज पार्टी अन्य राज्यों में भी अपनी राजनीतिक गतिविधियां जारी है। इसी क्रम में अट्ठाईस अगस्त दो हज़ार बीस को बहुजन समाज पार्टी का बाकोर जिला कमेटी पुनर्गठन एवं समीक्षा बैठक की गई, जिसमें मुख्य अतिथि मान्यवर धर्म सिंह अशोक जी प्रदेश प्रभारी झारखंड, विशिष्ट अतिथि के रूप में मान्यवर रामचंद्र त्यागी साहब पूर्व मंत्री उत्तर प्रदेश, अरुण कुमार प्रदेश अध्यक्ष बसपा झारखंड मुख्य रूप से मौजूद थे। मौके पर हेमंत कुमार महतो जी ने पूरे दलबल के साथ पार्टी की सदस्यता ग्रहण की। ब्यूरो रिपोर्ट, bahujan halchal.
अगर आप चाहते हैं गरीब हर वंचित इंसान की आवाज आप तक पहुंचे तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन का बटन दबाना ना भूलें। देखते रहिए bahujan halchal news.